हेलो बच्चों, आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ आपकी कक्षा का पाठ तताँरा वामीरो कथा के प्रश्न उत्तर। सबसे पहले सुविचार देखते हैं, जिंदगी मौके बहुत देती है, बस हमें चाहिए कि हम प्रतिक्रिया नहीं क्रिया करें। पहला प्रश्न देखते हैं, तताँरा वामीरो कहाँ की कथा है? तो उत्तर है, तताँरा वामीरो उस द्वीप की कथा है जो आज लिटिल अंडमान और कार निकोबार के नाम से जाने जाते हैं। यह एक लोक कथा है। प्रश्न नंबर दो है, वामीरो अपना गाना क्यों भूल गई? तो उत्तर है, वामीरो अपना गाना इसलिए भूल गई क्योंकि अचानक समुद्र की ऊंची लहर ने उछलकर उसे भिगो दिया और वह हड़बड़ाकर गाना गाना भूल गई। अगला प्रश्न है, तताँरा ने वामीरो से क्या याचना की? उत्तर है, तताँरा ने वामीरो से अपने मधुर गीत को पूरा करने और अगले दिन समुद्री चट्टान पर आने की याचना की। क्वेश्चन नंबर चार है, तताँरा और वामीरो के गांव की क्या रीति थी? तो उत्तर है, तताँरा और वामीरो के गांव की यह रीति थी कि वहाँ के निवासी केवल अपने गांव वालों के साथ ही विवाह कर सकते थे, दूसरे गांव के लोगों से विवाह करने की सख्त मनाही थी। क्वेश्चन नंबर चार है, क्रोध में तताँरा ने क्या किया? तो उत्तर है, क्रोध का शमन करने के लिए तताँरा ने कमर पर लटकी तलवार निकालकर उसे धरती में गाड़ दिया और ताकत से उसे खींचने लगा। लघु उत्तरीय प्रश्न देखते हैं, तताँरा की तलवार के बारे में लोगों का क्या मत था? तो उत्तर है, तताँरा की तलवार के बारे में लोगों का यह मत था कि यह लकड़ी की बनी होने के बावजूद अद्भुत दैवी शक्ति से परिपूर्ण है। तताँरा अपनी तलवार को सदैव अपने साथ रखता था और दूसरों के सामने इसका उपयोग नहीं करता था। लोगों के लिए तताँरा की तलवार एक विलक्षण रहस्य वाली थी। क्वेश्चन नंबर दो है, वामीरो ने तताँरा को बेरुखी से क्या जवाब दिया? तो उत्तर है, वामीरो ने तताँरा को बेरुखी से यह जवाब दिया कि पहले बताओ तुम कौन हो, इस तरह मुझे घूरने और असंगत प्रश्न असंगत प्रश्न का क्या कारण है? अपने गांव के अलावा किसी और गांव के युवक के प्रश्नों का उत्तर देने में देने को मैं बाध्य नहीं। अगला प्रश्न है, तताँरा वामीरो की त्यागमयी मृत्यु के बाद निकोबार में क्या परिवर्तन आया? तो उत्तर है, तताँरा वामीरो की त्यागमयी मृत्यु के बाद दूसरे गांव के साथ निकोबारी वैवाहिक संबंध स्थापित करने लगे, अर्थात अपने बच्चों का विवाह दूसरे गांव के युवक युवतियों से भी करने लगे। अगला प्रश्न है, निकोबार के लोग तताँरा को क्यों पसंद करते थे? तो उत्तर है, निकोबार के लोग तताँरा को पसंद करते थे क्योंकि वह सुंदर, शक्तिशाली, साहसी, मददगार और परोपकारी था। वह सदैव दूसरों की सहायता के लिए तत्पर रहता था। वह अपने गाँव वालों की नहीं, अपितु समूचे द्वीप वासियों की सेवा करना अपना परम कर्तव्य समझता था। इस वजह से सभी उसका आदर करते थे। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न उत्तर निकोबार द्वीप समूह के विभक्त होने के बारे में निकोबारियों का क्या विश्वास है? तो निकोबार द्वीप समूह के विभक्त होने के बारे में निकोबारियों का यह विश्वास है कि बहुत समय पहले लिटिल अंडमान और कार निकोबार द्वीप समूह आपस में मिले हुए थे। उस समय निकोबार द्वीप समूह में यह परंपरा विद्यमान थी कि एक गाँव का युवक दूसरे गाँव की युवती से विवाह नहीं कर सकता। तताँरा नामक एक युवक को दूसरे गाँव की युवती वामीरो से प्रेम हो गया। गाँव वालों ने इसका विरोध किया और तताँरा का अपमान भी किया, जिससे क्रोधित होकर तताँरा ने अपनी तलवार धरती में गाड़ दी और उसे खींचते खींचते दूर चला गया। इससे धरती के दो भाग कर दिए, एक निकोबार और दूसरा अंडमान। प्रश्न नंबर तीन है, वामीरो से मिलने के बाद तताँरा के जीवन में क्या परिवर्तन आया? तो उत्तर है, वामीरो से मिलने के बाद तताँरा अचंभित था और साथ ही रोमांचित भी, क्योंकि उसके शांत और गंभीर जीवन में ऐसा पहली बार हुआ था कि वह किसी की प्रतीक्षा कर रहा हो या किसी के बारे में सोच रहा हो। उसके लिए पूरा दिन बोरियत से भरा हुआ था, यानी उबाऊ था। वह समय से पहले लपाती के समुद्री चट्टान पर पहुंचकर वामीरो की प्रतीक्षा करने लगा, क्योंकि उसका मन किसी और कार्य में नहीं लग रहा था। वह सिर्फ वामीरो के बारे में सोच रहा था। साथ ही उसके मन में यह आशंका भी थी कि वामीरो उससे मिलने आएगी भी या नहीं। प्राचीन काल में मनोरंजन और शक्ति प्रदर्शन के लिए किस प्रकार के आयोजन किए जाते थे? तो उत्तर है, प्राचीन काल में मनोरंजन और शक्ति प्रदर्शन के लिए पशु पर्व जैसे पर्वों का आयोजन किया जाता था, जिसमें हष्ट-पुष्ट पशुओं का प्रदर्शन किया जाता था। इतना ही नहीं, उनके साथ युवकों की शक्ति का प्रशिक्षण भी किया जाता था, अर्थात पशुओं से लड़ाकर देखा जाता था कि युवक कितना शक्तिशाली है। इसके लिए सभी द्वीपवासी एक गाँव में इकट्ठा होते थे। वहाँ पर अनेक प्रकार के रंगारंग कार्यक्रम भी होते थे और अंत में भोज का आयोजन भी किया जाता था। इस पर्व में सभी द्वीपवासी हर्ष और उल्लास के साथ अपनी प्रतिभागिता सुनिश्चित करते थे।
क्वेश्चन नंबर पाँच है, रूढ़ियाँ जब बंधन बन बोझ बनने लगे तब उनका टूट जाना अच्छा है, स्पष्ट कीजिए। तो बच्चों, रूढ़ियाँ जब बंधन बन बोझ बनने लगे तो उनका टूट जाना ही अच्छा होता है, क्योंकि रीति रिवाज, परंपराएं और मान्यताएं मनुष्य के फायदे के लिए बनाई जाती हैं। जब वही परंपराएं मनुष्य के ऊपर हावी होकर उसे नुकसान पहुंचाएं तो वहाँ रूढ़ियों का रूप ले लेती हैं और इन रूढ़िवादी परंपरा का टूट जाना अनिवार्य है। जैसा हमने इस पाठ में देखा बच्चों, तताँरा वामीरो के बीच वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं हो पाया और उन्हें अपमानित होकर अपने जीवन का बलिदान देना पड़ा। उनके इस बलिदान के बाद रूढ़िवादी परंपरा का अंत हुआ। आशय स्पष्ट कीजिए, जब कोई राह ना सूझी तो क्रोध का शमन करने के लिए उसमें शक्ति भर उसे धरती में खोप दिया और ताकत से उसे खींचने लगा। तो उत्तर लिखेंगे, आशय स्पष्ट है तो आपको पता है, पहले पाठ का नाम लिखिए तताँरा वामीरो कथा, फिर लेखक का नाम लीलाधर मंडलोई, पुस्तक का नाम स्पर्श, गदखंड। आशय प्रस्तुत पंक्तियों के द्वारा लेखक लीलाधर मंडलोई तताँरा के क्रोध का वर्णन करते हुए कहते हैं कि तताँरा एक सम्मानित व्यक्ति था, किसी और ने पहले उसका अपमान नहीं किया था, परंतु आज वामीरो की मां के साथ सभी गांव वालों ने तताँरा को अपशब्द कहकर अपमानित किया तो तताँरा से सहन नहीं हो पाया और क्रोध से तलवार उठा ली। वह ना किसी को मार सकता था, ना किसी का अपमान कर सकता था। उसके पास अपनी समस्या का समाधान के लिए कोई दूसरा उपाय नहीं था। उसने अपने क्रोध को शांत करने के लिए पूरी ताकत से अपनी लकड़ी की तलवार को ज़मीन में घोंप दिया और दूर तक ले गया, जिससे दीप के दो भाग दीप दो भागों में विभक्त हो गया। अगला आशय देखते हैं। बस आस की एक किरण थी जो समुद्र की देह पर डूबती किरणों की तरह कभी भी डूब सकती थी। बच्चों, इसमें आशय में आपको पाठ का नाम, लेखक का नाम, ये जैसे पहले लिखा है वैसे लिखना है। अगर आप कॉपी में कर रहे हैं तो आप पूर्ववत लिख सकते हैं। अगर आप एग्ज़ाम यानी परीक्षा में कर रहे हैं तो आपको पूरा लिखना पड़ेगा, क्योंकि दो आशय नहीं आए होंगे, एक ही आया होगा, तो आपको लिखना पड़ेगा पाठ का नाम तताँरा वामीरो कथा, लेखक का नाम लीलाधर मंडलोई, पुस्तक का नाम स्पर्श और आशय लिखेंगे प्रस्तुत पंक्तियों के द्वारा। लीलाधर मंडलोई तताँरा के पास वामीरो के आने का वर्णन करते हैं कि जब तताँरा वामीरो की प्रतीक्षा कर रहा था तो जैसे जैसे सूरज डूबता जा रहा था और उसकी रंग बिरंगी किरणें समुद्र पर पड़ रही थी, तो उसे देखकर उम्मीद भी धीरे धीरे कम होती जा रही थी। वामीरो से मिलने आएगी भी या नहीं। जिस प्रकार सूरज का डूबना निश्चित था, उस प्रकार तताँरा की उम्मीद भी डूब सकती थी अगर वामीरो ना आती आई तो।